हेलो दोस्तों, यदि आप प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स यूट्यूब चैनल पर देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुंच जाएंगे। जहां प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन्हें क्रम से देखें ताकि आपको हर चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और आप नए हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ आपको मिलते रहें और आप इंग्लिश सीखते रहें।
तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। डेली इंग्लिश प्रैक्टिस का ये लेसन थ्री है, जहां हम छोटे छोटे सेंटेंस को देखेंगे जो कि बोलचाल में काफ़ी प्रयोग होते हैं। ऐसे सेंटेंस जिनका कि ग्रामर से कोई लेना देना नहीं है, फिर भी इन सेंटेंसों के बिना हमारी इंग्लिश स्पोकन इंग्लिश में बातचीत करना कठिन है। क्लियर? ऐसे सेंटेंस जो कि बहुत अधिक प्रयोग किए जाते हैं इंग्लिश में बातचीत के दौरान और जो कि ग्रामर से बिल्कुल परे हैं, जिसमें ग्रामर का यूज़ नहीं होता है। बस हम कहते हैं और सामने वाला समझ जाता है, या सामने वाला कहता है और हम समझ जाते हैं। तो लैंग्वेज या भाषा का भी यही जो मेन पर्पस है, उद्देश्य है, ये यूज़ है कि हम किसी अपनी भाषा के द्वारा सामने वाले को अपनी भाव, फीलिंग्स को शेयर करते हैं। तो आज हम ऐसे सेंटेंस देखेंगे जो कि इंग्लिश के बोलचाल में प्रयोग होते हैं और वो भले छोटे हैं मगर उनका अर्थ पूरा पूरा जाता है। जैसे हम नो और उसके बाद कुछ बोलते हैं, जैसे नो का अर्थ होता है नहीं। क्लियर? नो का अर्थ क्या होता है? नहीं। तो नो के बाद कुछ हम शब्द करके बोलते हैं, जैसे नो आइडिया, कोई आइडिया नहीं है। यदि मैं बोल रहा हूँ कि नो आइडिया मीन्स कहने का क्या ऐसे होगा कि मुझे कोई आइडिया नहीं है, मुझे कुछ भी मालूम नहीं है, इसमें कोई रिस्क नहीं है। तो इसे हम सिंपली क्या कहेंगे? नो रिस्क, कोई रिस्क नहीं, नो रिस्क। कोई उपयोग नहीं, नो यूज। कोई प्रॉब्लम नहीं, नो प्रॉब्लम।
तो इस प्रकार हम इन छोटे छोटे वर्ड का यूज़ इंग्लिश बोलचाल में करते हैं और जिसका आशय सामने वाला बिल्कुल समझ जाता है जाता है कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो इस प्रकार ये सेंटेंस है छोटे, मगर मीनिंग उसका पूरा जाता है। और आगे देखिए हम, मुझे इंटरेस्ट नहीं है या कोई इंटरेस्ट नहीं, नो इंटरेस्ट। सिग्नल नहीं है, नो सिग्नल। कोई टेस्ट नहीं, नो टेस्ट। और कोई लाइट नहीं या लाइट नहीं चाहिए मुझे, नो लाइट। अब हम अगला देखेंगे सम। सम का अर्थ होगा कुछ। सम का मीनिंग क्या होता है? कुछ, ठीक, या थोड़ा। सम का अर्थ होगा थोड़ा या कुछ। तो थोड़ी सी चाय या थोड़ी चाय, सम टी। थोड़ा दूध, सम मिल्क। थोड़ी टोस्ट, सम टोस्ट। कुछ डाउट या कुछ शंका है, सम डाउट्स। जैसे किसी ने पूछा do you have any doubts, तो आप कहेंगे यस सम डाउट्स, हाँ है कुछ डाउट्स। तो कहने का मतलब जाएगा कि हाँ कुछ डाउट्स मेरे है बस, परंतु हमने इतना छोटा सा कहा सम डाउट्स और सेंटेंस पूरा गया, मीनिंग पूरा आ गया उसका। अब अगला होगा मोर। मोर का मतलब होगा और अधिक या अधिक। और अधिक समय या और समय, मोर टाइम। और रेस्ट, मोर रेस्ट। अधिक टेंशन या और अधिक टेंशन, मोर टेंशन। ज़्यादा काम, अधिक काम, मोर वर्क। कुछ एक एग्जाम्पल, और पानी, मोर वाटर। और पैसे, मोर मनी। और प्रैक्टिस, मोर प्रैक्टिस। और राइस या और अधिक राइस या चावल, मोर राइस।
अब अगला होगा कांट। जैसे कांट मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, तो यहाँ इसका अर्थ आएगा कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। कांट का मीनिंग क्या है? कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। जैसे कांट अंडरस्टैंड, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ या मुझे समझ नहीं आ रहा है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। कांट स्टैंड, खड़े नहीं रह पा रहा हूँ। कांट स्लीप, मैं सो नहीं पा रहा हूँ या मुझे नींद नहीं आ रही है। मैं हल नहीं कर सकता हूँ, कांट सॉल्व। अब कुछ ऐसे वर्ड सेंटेंस जिसमें हम कुछ और फिर प्लीज़ बोलते हैं। जैसे मुझे एक चाय दीजिए प्लीज़। सेंटेंस क्या जाएगा हिंदी में? हिंदी में क्योंकि मीनिंग बढ़ा जाएगा, क्योंकि अर्थ कहने का भाव वही होगा। एक चाय देना मुझे प्लीज़, वन टी प्लीज़। इसमें देना का मीनिंग ही नहीं है, परंतु आशय वही होगा कि मुझे एक चाय दीजिए प्लीज़, वन टी प्लीज़। छुट्टे दीजिए, चेंज प्लीज़। बिल दीजिए, बिल प्लीज़। रास्ता दीजिए, साइड प्लीज़। जगह दीजिए, सीट प्लीज़। मुझे पेपर दीजिए, पेपर प्लीज़। मतलब पेपर जो रखा है कृपया मुझे दे दो, ऐसा कहने का आशय है, तो कहेंगे पेपर प्लीज़। एक दर्जन केले दीजिए please, a dozen of banana please. Got it, sorry got a मतलब कोई चीज़ है क्या या रखते हैं क्या, मीन्स गॉट अ पेन। क्या आपका पास पेन है? कहने का क्या जाएगा गॉट अ पेन। क्या आपके पास पेन है? क्या आपके पास लाइटर है? गॉट अ लाइटर। क्या आपके पास लाइटर है? तो क्या और आपके पास, क्योंकि सामने वाले से कह रहे हैं इसलिए आपका सेंस होगा उसमें। क्लियर? क्या आपके पास घड़ी है? गॉट अ वॉच। क्या आपके पास स्टेपलर है? गॉट अ स्टेपलर।
अब नेक्स्ट है गोइंग और फिर कोई वर्ड्स। जैसे गोइंग मतलब जा रहा है, जा रहे हो। गोइंग आउट, क्या बाहर जा रहे हो। गोइंग टू मार्केट, मार्केट जा रहे हो। या फिर किसी ने पूछा वेयर आर यू गोइंग, आप कहाँ जा रहे हैं, तो हम कहेंगे गोइंग टू मार्केट, मार्केट जा रहा हूँ। तो इसमें दोनों सेंस आएंगे। यदि आप किसी को बोल रहे हैं डायरेक्टली तो कहने का अर्थ होगा कि आप मार्केट जा रहे हो, और जवाब में देंगे तो आप कहेंगे गोइंग टू मार्केट, मतलब मैं मार्केट जा रहा हूँ। मैं ऑफिस जा रहा हूँ, गोइंग टू ऑफिस। मैं स्टेशन जा रहा हूँ, गोइंग टू स्टेशन। अब नेक्स्ट है ब्लैंक और समथिंग। समथिंग मतलब कुछ या कोई चीज़, जैसे डूइंग समथिंग। डूइंग मतलब होता है करना, समथिंग मतलब कुछ, कुछ कर रहा है या कुछ कर रहे हो। ठीक, जैसे किसी ने पूछा वह क्या कर रहा है, तो कहेंगे डूइंग समथिंग, कि वह कुछ कर रहा है। वह कुछ कर रहा है ऐसा कहने का आशय होगा, पर सिंपली हम क्या रिप्लाई करेंगे, डूइंग समथिंग। कुछ लिख रहा है, राइटिंग समथिंग। कुछ कह रहा है, सेइंग समथिंग। अब बट, बट का अर्थ होगा लेकिन, परंतु, लेकिन, परंतु या किंतु। बट वाई, लेकिन क्यों, परंतु क्यों। वाई का अर्थ क्या होगा, क्यों, और बट का अर्थ निकलेगा यहाँ पर लेकिन या क्यों। बट वाई, लेकिन क्यों। परंतु कौन, लेकिन कौन, बट हु। लेकिन कैसे, बट हाउ। लेकिन कब, लेकिन कब, बट व्हेन। लेकिन कहाँ, बट वेयर। नेक्स्ट होगा देन। देन का अर्थ निकलेगा फिर। देन का अर्थ निकलेगा फिर, जैसे सेंटेंस देन व्हाट, तब क्या, या फिर उसके बाद क्या। व्हाट का अर्थ होगा क्या, देन का मतलब फिर, तो मतलब उसके बाद या फिर उसके बाद क्या, देन व्हाट, उसके बाद क्या।
Then when, उसके बाद कब। Then when, उसके बाद कब। उसके बाद कहाँ, then where. इसके बाद कैसे, then how. Any, any मतलब कोई। क्या मीनिंग जाएगा यहाँ पर एनी का? कोई। कोई संभावना, एनी पॉसिबिलिटी। कोई अनुभव, एनी एक्सपीरियंस। कोई समस्या, एनी प्रॉब्लम। कोई अच्छी न्यूज़, एनी गुड न्यूज़। कोई प्रश्न, एनी क्वेश्चन। कोई शंका, कोई डाउट, एनी डाउट। कोई एक्सपेक्टेशन या कोई या कुछ आप चाह रहे हो, एनी एक्सपेक्टेशन। अब हम कुछ बोलते हैं, फिर और बोलते हैं, फिर कोई वर्ड बोलते हैं, जैसे नाउ और लेटर। और का अर्थ क्या जाएगा? अथवा। और का यहाँ मीनिंग क्या होगा? अथवा। नाउ मतलब अभी, या लेटर, लेटर मतलब बाद में, तो अभी या बाद में। जैसे किसी ने पूछा, will you take dinner now और लेटर, क्या आप डिनर अभी लोगे या बाद में लोगे? क्लियर। Is he coming, क्या वह आ रहा है? फिर आपने पूछा नाउ और लेटर, अभी या बाद में आ रहा है। किसी ने आपसे कहा you have to come, तुम्हें आना है, तो आप कहोगे नाउ और लेटर, अभी या बाद में। फिर जैसे हम कहते हैं आज या कल, टुडे और टुमारो, टुडे और टुमारो, यह या वह, ये या वो, दिस और दैट। फिर what would you लाइक, tea और कॉफ़ी, तुम्हें क्या पसंद है, चाय या कॉफ़ी? आप क्या लोगे, टी और कॉफ़ी? तो हम क्या कहेंगे, टी और कॉफ़ी। इस प्रकार से हम बोलते हैं।
फिर योर, योर मीन्स तुम्हारा, ठीक। जैसे हम कहते हैं तुम्हारा बैग, योर बैग। जैसे कोई जा रहा है और अपना बैग वहीं बेंच पे भूल गया तो हम उसे आवाज़ देते हैं सर your bag, या सिंपली कहेंगे आपका बैग, तो इंग्लिश में कहेंगे योर बैग। और सर करके भी बोल सकते हैं, या फिर सिंपली कोई अनजानी है तो हम कहेंगे योर बैग। आपका चश्मा, योर ग्लासेस, ठीक। जैसे हम कहते हैं हम किसी जगह पर बैठे हैं, किसी की चेयर पर, बेंच पर, और वहाँ पे उसका कुछ सामान रखा हुआ है, तो हम उसे उठाते हैं, कहते हैं your bag, your glasses, your hanky, आपकी रुमाल। क्लियर? इस टाइप से हम कहते हैं। योर पार्सल, आपका पार्सल। सर आपका ऑर्डर, योर ऑर्डर। अब नेक्स्ट है गुड। गुड का अर्थ होगा यहाँ पर अच्छा, ठीक। अच्छा आइडिया है, गुड आइडिया, अच्छा विचार है, गुड आइडिया। अच्छा प्लान है, गुड प्लान। अच्छा प्रश्न है, गुड क्वेश्चन। नेक्स्ट है एब्सोल्युटली। एब्सोल्युटली मीन्स निश्चित रूप से, बिल्कुल या पूर्ण रूप से। तुम बिल्कुल सही हो, एब्सोल्युटली राइट। बिल्कुल गलत है, एब्सोल्युटली रॉन्ग। बिल्कुल साफ है, एब्सोल्युटली क्लियर। नेक्स्ट है मस्ट बी और फिर कोई वर्ड्स, जैसे चूहा हो सकता है या अवश्य चूहा होना चाहिए, तब हम कहेंगे मस्ट बी अ माउस। अवश्य ही रोहित होना चाहिए या अवश्य ही रोहित होगा, मस्ट बी रोहित। बाहर से शायद कुछ आवाज़ आ रही है, आई थिंक गाय होना चाहिए या अवश्य ही गाय होगी, मस्ट बी अ काउ।
अब प्रीपोजिशन के साथ भी हम बोलते हैं, जैसे ऑन के साथ। ऑन का अर्थ होगा किसी चीज़ के ऊपर। ऑन का यूज़ हम कब करते हैं? जब कोई चीज़ किसी चीज़ के ऊपर रखी होती है तब। तो ऑन का क्या मीनिंग आएगा? के ऊपर। जैसे हम कहेंगे ऑन द रूफ, मतलब छत के ऊपर। जमीन पर, जमीन के ऊपर ऑन द फ्लोर। टीवी पर ऑन द टीवी। पलंग पर, बिस्तर पर, बेड पर ऑन द बेड। अब नेक्स्ट है नॉट और फिर कोई वर्ड। तो नॉट का अर्थ होगा यहाँ पर नहीं, मतलब कोई नहीं। जैसे मुझे कोई समस्या नहीं है, नो डिफिकल्टी। इसमें कुछ प्रॉब्लम है, नॉट डिफिकल्ट। ठीक, तो नॉट का मतलब होगा यहाँ पर नहीं या कुछ नहीं। क्या ये डिफिकल्ट है? तो आप कहोगे नॉट डिफिकल्ट, ये कठिन नहीं है। वह वहाँ नहीं है, नॉट देयर. जैसे किसी ने पूछा इज ही देयर, क्या वह वहाँ है? तो आप सिंपली कहेंगे नॉट देयर. कहने का असर किया जाएगा कि वह वहाँ नहीं है। ऐसा नहीं, नॉट सो। यह आसान नहीं है, आसान नहीं है, नॉट इजी। अब नेक्स्ट होगा हमारा लुक्स। तो लुक्स का अर्थ होगा यहाँ पे ऐसा दिखता है, या ऐसा लगता है, या ऐसा प्रतीत होता है। जैसे लुक्स क्लीन, तो लुक्स मतलब ऐसा लगता है कि यह साफ है। लुक्स क्लीन मतलब यह साफ दिखता है, ठीक, यह साफ दिखता है। लुक्स ओल्ड, यह पुराना दिखता है। लुक्स ओल्ड, यह पुराना दिख रहा है। ये तो बिल्कुल नया दिख रहा है, लुक्स न्यू। जैसे किसी ने आपको घड़ी दिखाई कि ये so look it's my watch, आप कहेंगे लुक्स न्यू, ये तो नई दिख रही है बिल्कुल। यह गीली लग रही है या यह गीली दिख रही है, लुक्स वेट। यह अच्छी दिखती है, लुक्स नाइस।
अब इसी प्रकार से वर्ब फील का भी हम यूज़ करते हैं, फील्स और फिर मतलब ऐसा प्रतीत होता है, अनुभव होता है, एहसास होता है। <coughs> जैसे हम किसी चीज़ को छूते हैं तो हमें कुछ एहसास होता है और फिर हम कहते हैं, ठीक। लुक्स में हम देखकर बोलते हैं और यहाँ छूकर या अनुभव करके बोलते हैं। फील्स ड्राई, फील्स ड्राई मतलब ये सूखी महसूस हो रही है या सूखी सूखी लग रही है या चिपचिपी लग रही है। फील्स स्टिकी, यह सॉफ्ट लग रही है। फील्स सॉफ्ट, यह कठोर या हार्ड लग रही है। फील्स हार्ड। फिर नेक्स्ट है टेस्ट, मतलब यहाँ पर हम स्वाद के बारे में बात करें कि यह इसका स्वाद कैसा लग रहा है। जैसे टेस्ट गुड मतलब अच्छा स्वाद लग रहा है। कहने का क्या से जाएगा कि इसका अच्छा स्वाद है या अच्छा स्वाद लग रहा है। ये बिल्कुल अजीब लग रहा है। टेस्ट स्ट्रेंज, या इसका स्वाद बिल्कुल अजीब आ रहा है। जैसे आपने कुछ खाया तो कहेंगे टेस्ट स्ट्रेंज, बिल्कुल अजीब सा लग रहा है। ये बहुत मीठा लग रहा है, बहुत मीठा लग रहा है। Taste too sweet, too sweet मतलब बहुत मीठा। यह नमकीन लग रहा है। टेस्ट सॉल्टी। नेक्स्ट है स्मेल्स, मतलब किसी चीज़ की सुगंध से हम कह रहे हैं, किसी चीज़ की सुगंध के बारे में हम कह रहे हैं इसकी सुगंध अच्छी आ रही है, इसकी सुगंध बुरी आ रही है, ठीक। इसकी सुगंध अच्छी है, कहने का मतलब क्या है, सुगंध अच्छी है या इसकी सुगंध बहुत अच्छी आ रही है, कहेंगे स्मेल्स गुड। स्मेल्स गुड मतलब इसकी सुगंध अच्छी है या सुगंध अच्छी आ रही है। इसकी गंध बहुत बेकार है, इस गंध बेकार है, स्मेल्स बैड। खुशबू बहुत अच्छी है या खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, स्मेल्स वंडरफुल। अच्छी खुशबू है, स्मेल्स नाइस। अब नीड, नीड का अर्थ होगा जरूरत है या आवश्यकता है।
जैसे आप सामने वाले से कहते हैं क्या आपको मदद की आवश्यकता है, तो हम सिंपली कहेंगे need any help, need any help. तो सामने वाला समझ जाएगा कि हाँ क्या कह रहा है, कि क्या वो पूछ रहा है कि क्या मुझे मदद की आवश्यकता है। क्लियर? जैसे हम सामने वाले से पूछेंगे क्या तुम्हें कुछ चाहिए, नीड समथिंग, नीड समथिंग। क्या तुम्हें थोड़े चावल चाहिए, थोड़े चावल चाहिए, need some rice, need some rice. क्या तुम्हें थोड़ी दाल चाहिए, नीड सम पल्स। तो इस प्रकार हमने देखा छोटे-छोटे सेंटेंस जो बातचीत में हम यूज़ करते हैं और जिनका अर्थ पूरा जाता है, और इन वर्ड्स के बिना इंग्लिश बोलना, बातचीत करना अधूरा सा है। क्लियर? सो इसलिए इन सेंटेंस में न तो ग्रामर की आवश्यकता होती है न किसी चीज़ की, बस सिंपली ये चीज़ें हमें रीडिंग से और लिसनिंग से आती हैं। तो लिसनिंग में आप इंग्लिश सीरियल्स, मूवी, न्यूज़ और स्टार्टिंग में आप मोरल स्टोरीज या कार्टून एनिमेशन वाली स्टोरीज, मूवी देखें जिसमें इंग्लिश बहुत ही साफ क्लियरली होती है और जो हमें आसानी से समझ में आ जाती है। फिर धीरे-धीरे इम्प्रूव अपने आप होगी और फिर हम और मूवी सीरियल्स वगैरह देखेंगे जो फॉरेन वाले हैं इंग्लिश के, और भी हम इजीली समझ पाएंगे। So more practice, more learning. Thank you.
तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। Thank you.